दोस्तों, आपको पता ही है कि चक्रवात बिपरजॉय को लेकर पूरे भारत में अलर्ट जारी किया गया है। चाहे गुजरात हो या महाराष्ट्र हो, हर जगह पर रेड अलर्ट, हाई अलर्ट है। केंद्र सरकार भी हाई लेवल मीटिंग कर रही है। देखिए लोग साइक्लोन के बारे में क्या क्या पूछ रहे हैं और आपको बताने वाले हैं इसका लाइव लोकेशन क्या है और चक्रवात बिपरजॉय आखिर है क्या और इसको लेकर कितना अलर्ट जारी किया गया है, कितनी तबाही मचा सकता है। दो मिनट का अपडेट है, फटाफट से जान लेते हैं। आइए इसके बारे में हम पूरी जानकारी जान लेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, बिपरजॉय का असर गुजरात, महाराष्ट्र समेत कई समुद्री इलाकों में देखने को मिल रहा है। मुंबई के मरीन ड्राइव पर समुद्र में ऊंची ऊंची लहरें देखने को मिली हैं। गुजरात में तो चक्रवात को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। तो आपको बता दें, चक्रवात बिपरजॉय को लेकर गुजरात में अलर्ट जारी है, तो राज्य सरकार और केंद्र सरकार एहतियात के लिए जरूरी कदम उठा रही है। गुजरात में एनडीआरएफ की बारह टीमों को तैनात कर दिया गया है। अभी से समुद्र में ऊंची ऊंची लहरें उठ रही हैं। गुजरात के साथ साथ मुंबई में भी समुद्र उफान ले रहा है। मौसम विभाग ने बताया है कि बिपरजॉय अभी पोरबंदर से दो सौ नब्बे किलोमीटर दूर है। आइए बिपरजॉय चक्रवात को लेकर कुछ जरूरी सवालों के जवाब हम आपको बता देते हैं। दरअसल बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि बिपरजॉय चक्रवात आखिर है क्या। सो दोस्तों, दक्षिण पूर्व अरब सागर के ऊपर एक डीप डिप्रेशन बना था जो अब भयंकर तूफान में तब्दील हो गया है। इस चक्रवाती तूफान को बिपरजॉय तूफान नाम दिया गया है। बिपरजॉय का बहुत सारे लोग अर्थ जानना चाह रहे हैं कि इसका आखिर मीनिंग क्या है। तो इस चक्रवात का नाम बांग्लादेश ने रखा है। बिपरजॉय का अर्थ होता है बहुत खुशी, लेकिन ये बहुत खुशी नहीं बल्कि मुसीबत बनकर भारत पर कई समुद्री इलाकों में मंडरा रहा है। तो बिपरजॉय का राजस्थान में क्या असर होगा, आइए इसको जान लेते हैं। बिपरजॉय चक्रवात के चलते गुजरात में तो अलर्ट जारी किया गया है, साथ ही इसमें इसका असर राजस्थान में भी देखने को मिलेगा। मौसम एक्सपर्ट के अनुसार पंद्रह जून और सोलह जून तक राजस्थान के दक्षिणी पश्चिमी हिस्सों में कई जगहों पर भारी बारिश हो सकती है। इसके साथ ही तेज हवाएं भी चलेंगी। बिपरजॉय का वैसे लाइव लोकेशन क्या है, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो आप इसको ध्यान समझें। बिपरजॉय अभी पोरबंदर से यानी गुजरात के पोरबंदर से दो सौ नब्बे किलोमीटर दूर है। वहीं जखाऊ बंदरगाह से ये तीन सौ साठ किलोमीटर दूर है। बिपरजॉय का मुंबई पर कितना असर होगा? बिपरजॉय चक्रवात का असर मुंबई में भी देखने को मिल रहा है। मरीन ड्राइव समेत अन्य समुद्री तटों पर ऊंची ऊंची लहरें देखने को मिल रही हैं और यही कारण है कि गृह मंत्री अमित शाह भी इस पर हाई लेवल मीटिंग कर रहे हैं। राज्य सरकारों को अलर्ट कर दिया गया है, केंद्र सरकार हाई लेवल मीटिंग कर रही है और गुजरात में एनडीआरएफ की बारह टीमों को तैनात किया गया है। ऐसे में बिपरजॉय तूफान से आप भी बचकर रहें। अगर आप इन राज्यों में रहते हैं तो एहतियात बरतें। वैसे आपको बता दें, महाराष्ट्र और गुजरात में तीन दिनों के लिए स्कूल भी बंद कर दिया गया है, ऑफिस वगैरह भी बंद कर दिए गए हैं। इसका कारण यह है कि काफी ज्यादा ये खतरनाक साबित हो सकता है, लापरवाही से कई सारे लोगों की जान जा सकती है। तो अलर्ट रहें। ऐसे ही अपडेट के लिए आप हमारे साथ जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नए अपडेट में, धन्यवाद।